ओम श्री साईनाथाय नमः। गुड मॉर्निंग, साई मॉर्निंग। आप किसी भी स्थिति में हो, कैसी भी परीक्षा चल रही है, समय कैसा भी चल रहा है, चिंता क्यों करते हो? सब कुछ अपने परमपिता परमात्मा को समर्पित कर दो, अपने बाबा को सौंप दो। आप जब तक चिंता करोगे ना, कुछ हल होने वाला नहीं है, क्योंकि जो होना है वो तो होकर ही रहेगा। इसलिए जब होना ही है तो हम अपने ऊपर लेकर क्यों करें, हम अपने बाबा को सौंप देते हैं। कई बार परिस्थिति कितनी भी हम अपने हाथ में लेकर के उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो सही नहीं होती है, क्योंकि जो विधाता लिख देते हैं ना, कई बार वो होना ही होता है। लेकिन जब हम भगवान का सहारा लेते हैं तो वो परिस्थिति कहीं ना कहीं थोड़ी ना थोड़ी बदल जाती है। भगवान हमारी सहायता ज़रूर करते हैं, वो परीक्षा तो लेते हैं लेकिन हमें संभालते भी हैं। इसलिए जो भी है, जैसा भी है, अपने बाबा पर सौंप दो, उनके चरणों में सौंप दो। इसके बाद हर बात उनको बताओ, अपनी हर परेशानी उनको बताओ, हर दिन बताओ, सुबह शाम बताओ। जब भी आपको वक्त मिलता है उनके पास बैठो और उनसे बात करो। अरे जिन्हें भरोसा नहीं है वो तो नहीं मानते, लेकिन आपको तो भरोसा है ना। आपको तो उन्होंने कितनी परेशानियों से बचाया है। आप सोच कर देखो, कई कई प्रॉब्लम्स ऐसी भी आई हैं आपकी लाइफ में जो आपके हाथ में थी ही नहीं, आप उन्हें कंट्रोल कर ही नहीं सकते थे, लेकिन वो कैसे चली गई ये आपको भी पता नहीं चला। निकल गई ना समस्या, वो कैसे निकल गई? क्योंकि आपने अपने भगवान का सहारा ले रखा था, आपने अपने जीवन की नैया उनको सौंप रखी थी, इसलिए वो पार हो गई। इसलिए वो आपको तकलीफ़ तो हुई, लेकिन आप उसे सक्षम हो गए उसे पार करने में, उसे फेस करने में। नहीं तो हमारे बस की बात कहाँ है। सहारा उनका होता है, कहते हैं ना, तिनके का भी सहारा होता है, छोटी चीज़ का भी बहुत बड़ा सहारा होता है। अगर कोई कह दे ना कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम चिंता मत करो, और वो साथ दे देना, तो एक हौसला बढ़ जाता है कि यार उसने साथ दिया हमारा, है ना। साथ को बहुत वैल्यू होती है किसी सहारे की हमारी लाइफ में। और फिर आप उन्हें जब हर दिन अपनी बातें बताना शुरू करोगे ना, तो देखना आपकी समस्या अपने आप कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत हल होनी शुरू हो जाएगी। वो कहते हैं ना, किसी चीज़ से रोज़ आप अपनी बातें शेयर करो, अगर वो सच्चा और अच्छा आपका मित्र है ना, तो वो आपको अच्छी ही सलाह देगा, वो कभी आपको रास्ते से भटकाएगा नहीं। इसलिए मित्र अच्छे बनाने चाहिए। और जब कोई मित्र ना हो, कोई सहारा ना हो, तो अपने भगवान को ही अपना मित्र और उन्हें ही अपना सहारा बना लो। फिर देखो ज़िंदगी कितनी खूबसूरत हो जाएगी। क्योंकि ये एक ऐसा सहारा है जो कभी छोड़ कर नहीं जाता, जो कभी हमें दुख नहीं देता। परीक्षा लेता है ताकि हम मजबूत बने, ताकि हम प्रॉब्लम्स को फेस करने में सक्षम हो पाएँ।
होता है ना, कई बार हम सोचते हैं हमने इतनी मेहनत की फिर भी उसका फल नहीं मिला। फल मिल रहा है, बस हमें नहीं दिख रहा है। अगर हम उनकी योजनाओं को समझने लग गए तो फिर तो बात ही क्या है। हम अपना किया समझ सकते हैं, प्रभु का किया हम नहीं समझ सकते। उनकी योजनाएँ हमारे समझ में नहीं आएंगी क्योंकि वो हमसे कहीं बढ़कर सोचते हैं। हम अपना आज बेहतर बनाते हैं और वो हमारा कल बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इसलिए वो जो कर रहे हैं उन्हें करने दीजिए। वो जो करेंगे आपके भविष्य के लिए, आपके जीवन के लिए बहुत बेहतर होगा। इसलिए उन पर कभी शंका नहीं करना, ठीक है? उन पर कभी भी शंका करना करके भरोसा कीजिए, विश्वास कीजिए, क्योंकि कहते हैं भरोसे में बहुत ताकत होती है। जब हम किसी बुरी चीज़ पर भरोसा करते हैं तो वो हमें बुरा असर दिखाती है, दिखाती है ना। तो अगर अगर हम भगवान पर भरोसा करेंगे, किसी अच्छी चीज़ पर भरोसा करेंगे तो वो हमें अच्छा असर दिखाएगी। लेकिन कहते हैं ना, बुरी चीज़ का प्रभाव ज़्यादा हम अपने ऊपर कर लेते हैं और जिसका करना चाहिए उसका करते नहीं हैं। तो आज से संकल्प ले लो, आज से वचन दे दो बाबा को कि बाबा हम अच्छा सोचेंगे। और पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट जितना भी समय आपके पास मिलता है, आप अपने घर में विराजमान साईनाथ से बात कीजिए। अरे वो कहते हैं अगर तुम मुझे देख रहे हो तो मैं भी तुम्हें देख रहा हूँ। तो जब वो देख रहा है तो वो सुन भी रहा है और मुस्कुरा भी रहा है। उसने अगर मुस्कुरा भी दिया ना, समझो बात बन गई। अगर आप उनसे बात कर रहे हो, आपको फील हो गया कि बाबा मुस्कुरा रहे हैं और आपकी आंख कहीं छोटी सी भी एक आंसू आ जाए ना, समझना आपकी बात बन गई। वो सुन लिया उसने, और जब उसने सुन लिया तो फिर किसी और को सुनाने की ज़रूरत है ही नहीं। वो सबसे बड़ा है, वो मेरा मालिक है, जब वो मेरे साथ है तो दुनिया हो ना हो क्या फ़र्क पड़ता है। कौन सी दुनिया जो वक्त पर साथ छोड़ देती है, जिसे थोड़ा सा कुछ कह दो तो वो बुरा मान जाती है। ऐसी दुनिया का क्या करोगे? ऐसे तो आप अकेले ही अच्छे हो, कम से कम हौसला तो देते हो खुद को, है ना? मौके पर छोड़ते तो नहीं हो अपना साथ। बस अपना और अपने भगवान का साथ रखो, अपने माता पिता का आशीर्वाद लो, यही आपके जीवन की पूंजी है और यही आपके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट है। और अगर कुछ ध्यान देना है, कुछ करना है तो अपने कर्मों पर निश्चिंत होकर ध्यान दो, वही आपके साथ जाने वाले हैं, वही आपका सब कुछ है, ठीक है। इतना करने मात्र से ही, जो मैंने आपको बताया है ना, ये मैं भी करूँगी अपनी लाइफ में फॉलो, तो इतना करने मात्र से ही हमारा सब कुछ ठीक होना शुरू हो जाएगा, सब कुछ कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत अच्छा होना शुरू हो जाएगा। ओके, तो चिंता करके क्या होगा, सॉल्यूशन करके होगा। जब हम किसी चीज़ का सुझाव देखेंगे तब वो चीज़ ठीक होनी शुरू होगी। जब तक प्रॉब्लम को देखते रहेंगे तब तक कुछ ठीक होने वाला नहीं है, सब बिगड़ता जाएगा और उलझ जाएगा। लेकिन जब सॉल्यूशन की तरफ नज़र देखेंगे ना तो वो अच्छी होनी शुरू हो जाएगी। इसलिए हमें अच्छा देखना है, अच्छा करना है, ठीक है। चिंता तो बिल्कुल भी मत करना, साईं बैठे हैं ना, सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो चलिए आज की प्रार्थना को शुरू करते हैं। आज की प्रार्थना बाबा के चरणों में बैठकर आइए, जिनके भी नाम आज की प्रेयर में है, हम बाबा के चरणों में प्रार्थना करते हैं, बाबा उन सभी की श्रद्धा की लाज रखना, उन पर कृपा करना, उनकी फ्यूचर, उनके भविष्य, उनकी ज़िंदगी बाबा खुशियों से भर देना और वो जिस भी समस्या से गुजर रहे हैं उस समस्या का समाधान जल्दी से जल्दी हो जाए। हमारी और इन सब परिवार वालों की श्रद्धा की लाज रखना बाबा। सबके हृदय में आप विराजमान हो, सबके पास आप हो बाबा। फिर ये चिंता ज़्यादा दिन नहीं चलनी चाहिए बाबा। अब तो हमने माफ़ी भी मांग ली है बाबा, अब तो ये दुखों को ख़त्म करके सुख का आगमन हो बाबा इन सब के जीवन में, हमारे जीवन में बाबा। अब दुख की घड़ी ख़त्म कर दो मेरे साईनाथ बाबा। हम कभी भी अहंकार नहीं करेंगे, हम कभी भी किसी से ईर्ष्या नहीं करेंगे। देवा रहम कर दो बाबा, हमारी गलतियों को माफ़ करके हमें अच्छे मार्ग पर ले चलो बाबा। रहम करो, दया करो। तो चलिए आइए आज की प्रार्थना में जो नाम है वो बाबा के चरणों में रख करके इन सब के लिए प्रार्थना करते हैं। मैं भी प्रार्थना करूंगी, आप सब भी प्रार्थना करना, ठीक है। और जो नाम आज नहीं आ पाए हैं आप चिंता नहीं करना, मुझे मैसेज करना, ठीक है। एक बार नहीं, दो बार नहीं, आप मुझे मैसेज डाल देना। Number nine eight seven eight two four six three three eight पर आप मुझे व्हाट्सअप करना जो नाम आए। और पहले आपको नाम लिखने हैं प्रेयर वीडियो के नीचे, यानी कि ये जो वीडियो आप सुन रहे हैं इसके नीचे आपने शाम को छः बजे से पहले पहले अपने नाम डाल देने हैं, ठीक है। वो नाम आपके आ जाएंगे। ओके, चलिए अभी नाम रखते हैं जो भी नाम प्रेयर में आज हैं। तो वो नाम है बाबा यशिका जी, काजल पॉल जी, डेला जी, मयंक जी, बच्चा वेदांत, हेमांगिनी पात्रा जी, लक्ष्य जी, लक्ष्मी गुप्ता जी, शेखर जी, राहुल कुमार बहेरा जी, आकाश कुमार जी एंड ऑल फैमिलीज़। हे देवा बाबा रहम करना, दया करना, श्रद्धा की लाज रखना देवा। और आज जिनके बिना प्रेयर में है उनकी हर परेशानी का समाधान हो। और आप सब भी इन सब के लिए प्रेयर करना जो ग्यारह नाम आज की प्रार्थना में है। ये जिस भी परेशानी से गुजर रहे हैं बाबा इनकी परेशानी को हल करें। कहते हैं जो दूसरों के लिए सोचता है साईं उनके लिए सोचते हैं, ठीक है। आप चिंता नहीं करना कि हमारा नाम नहीं आया। अरे आप तो प्रार्थना करने वालों में से हो, आपका तो यूं ही भला हो जाएगा, चिंता क्यों करते हो, ठीक है। तो आज यशिका जी का बर्थडे है, आइए यशिका जी को विश करते हैं। यशिका जी, साईदार फैमिली की तरफ से आपको जन्मदिन की बहुत सारी शुभकामनाएं। मालिक आपको खुश रखे, हैप्पी रखे, हेल्दी रखे। बाबा का आशीर्वाद आप पर और आपके पूरे परिवार पर बना रहे। हमारे श्री साईं चरणों में यही प्रार्थना है कि बाबा आपको सदा खुश रखें, हैप्पी हेल्दी रखें, आपका जीवन सदा खुशियों से भरपूर रहे, आपकी हर विश हर मनोकामना पूरी होती रहे। और मयंक जी का बर्थडे है, मयंक जी हैप्पी बर्थडे। मालिक आपको भी सदा खुश रखे, हैप्पी हेल्दी रखे, आपकी लाइफ बहुत सारी खुशियों से भरपूर रहे और बाबा का आशीर्वाद आप पर बना रहे, आपका हर सपना पूरा हो, मेरी बाबा से ये प्रार्थना है।
शेखर जी का बर्थडे है। शेखर जी हैप्पी बर्थडे। साईनाथ आपको भी सदा खुश रखे, लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ आएँ और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहे। आपकी लाइफ में जो आपका सपना है बाबा उसे पूरा करे और हमेशा आपके जीवन में सुख, खुशियाँ, बरकत, सुख समृद्धि बनी रहे। साईं दीदार परिवार बाबा के श्री चरणों में यही प्रार्थना करता है। राहुल कुमार जी का बर्थडे है। राहुल जी हैप्पी बर्थडे। मालिक आपको भी सदा खुश रखे, हेल्दी हैप्पी रखे, आपकी भी लाइफ बहुत सारी खुशियों से भरपूर रहे। बाबा जी का आशीर्वाद आप पर सदैव बना रहे। अपनी लाइफ में आप बहुत सक्सेस करें, बहुत आगे बढ़ें। जो इच्छा है, जो विश है बाबा उसे पूरी करें। हमारी श्री साईं चरणों में यही प्रार्थना है। तो जिनका भी जन्मदिन है मालिक उन सबको खुश रखे। बच्चे वेदांत की हेल्थ अच्छी नहीं है, उन सब बच्चे वेदांत के लिए प्रेयर करना कि बच्चे की हेल्थ अच्छी हो जाए, बच्चा स्वस्थ हो जाए। और इस प्रेयर में लिए गए हर नाम पर बाबा कृपा करना, हर ज़िंदगी पर कृपा करना। सभी आपके बच्चे हैं, आपके चरणों में सर झुकाते हुए बाबा हम यही प्रार्थना करते हैं कि हमारा जीवन आपके श्री चरणों में रहे और सुखमय रहे। बाबा हम अपने साथ साथ दूसरों की भी हेल्प कर पाएँ, किसी के काम आ पाएँ, ऐसा आशीर्वाद देना। याशिनी मेहता जी की बाबा जो भी प्रॉब्लम है उन पर कृपा करना। याशिनी जी के जीवन में खुशियाँ आएँ, सुख समृद्धि हो और वो जिस भी प्रॉब्लम में है उस प्रॉब्लम का समाधान हो और आपका आशीर्वाद हो। रहम करना बाबा। चलिए आइए मिलकर ग्यारह वचन पढ़ते हैं साईं चरणों में बाबा को याद करके। आइए मिलकर पढ़ना है और हाथ में ऊदी हो तो अवश्य ले लें, ठीक है। जो शिरडी में आएगा आपद दूर भगाएगा, चढ़े समाधि की सीढ़ी पर, पैर तले दुख की पीढ़ी पर। त्याग शरीर चला जाऊंगा, भक्त हेतु दौड़ा आऊंगा। मन में रखना दृढ़ विश्वास, करे समाधि पूरी आस। मुझे सदा जीवित ही जानो, अनुभव करो सत्य पहचानो। मेरी शरणा खाली जाए, हो तो कोई मुझे बताए। जैसा भाव रहा जिस जन का, वैसा रूप हुआ मेरे मन का। भार तुम्हारा मुझ पर होगा, वचन न मेरा झूठा होगा। आओ सहायता लो भरपूर, जो मांगा वो नहीं है दूर। मुझ में लीन वचन मन काया, उसका ऋण ना कभी चुकाया। धन्य धन्य वह भक्त अनन्य, मेरी शरण तज जिसे ना अन्य। अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगिराज परब्रह्म श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। हे देवा बाबा, हमारी सुबह शाम हर पल आपके नाम से शुरू होता है और आपके नाम से ही हमारी रात संपूर्ण होती है, हमारा फिर से नया दिन शुरू होता है। और हम आपसे यही प्रार्थना करते हैं कि ज़िंदगी भर ये नाम हमारे ज़ुबान पर चलता रहे, जब तक तन में सांस है तब तक तेरा नाम यूं ही चलता रहे। मेरी आपके श्री चरणों में यही प्रार्थना है। हम सब की प्रार्थना को स्वीकार करना, दया करना, रहम करना, श्रद्धा की लाज रखना बाबा।
तो चलिए आइए आज का दिन शुरू करते हैं बाबा के आशीर्वाद से। सब कुछ मंगल ही मंगल होगा। आप सभी का दिन शुभ हो, मंगलमय हो। ओम श्री साई नाथाय नमः। ओम साई राम, जय जय साई राम।